दोस्तों, आज जो कहानी आप सुनने जा रहे हैं, वो o henry की एक बहुत ही मज़ेदार कहानी है। कहानी का पूरा मज़ा लेने के लिए इसे अंत तक ज़रूर सुने। कहानी का नाम है the love philtre of Ikey Shoenstein. तो चलिए बिना देर किए कहानी शुरू करते हैं। ब्लू लाइट दवाइयों की दुकान शहर के कारोबारी इलाके में है। ये बवेरी और फ़र्स्ट एवेन्यू के बीच उस जगह पर है, जहाँ इन दोनों गलियों के बीच की दूरी सबसे कम है। ब्लू लाइट वालों की माने तो दवाई बेचने वालों का काम सलमा सितारे, इत्र और आइसक्रीम सोडा बेचना नहीं होता। अगर यहाँ पर आप पेन किलर मांगेंगे तो आपको पेन किलर ही दिया जाता है, कैंडी नहीं पकड़ाई जाती। ब्लू लाइन को आधुनिक औषधि विज्ञान की समय बचाने वाली कलाओं से नफरत है। यहाँ अपनी अफीम खुद गलाई जाती है और अफीम टिंचर और अफीम के कपूरी अर्क को खुद मिलाया जाता है। आज भी गोलियाँ इसकी ऊँची मेज पर बनाई जाती हैं। गोलियों को इसकी अपनी तख्ती पर तैयार किया जाता है। फिर एक चपटी छुरी से उन्हें विभाजित किया जाता है। उंगली और अंगूठे से गोल किया जाता है। भस्म किए हुए मैग्नीशिया में लपेटा जाता है और गत्ते की छोटी छोटी गोल डिब्बियों में रखा जाता है। ये दुकान एक नुक्कड़ पर स्थित है, जिसके आसपास ठिठोली करते बच्चे खेलते रहते हैं। आइकी शॉनस्टाइन इसी ब्लू लाइट में रात को बैठता था और अपने ग्राहकों का अच्छा दोस्त था। जैसा कि उस इलाके में होता था, दवा बेचने वाला एक सलाहकार, एक पाप मोचक, एक परामर्शदाता, एक योग्य और इच्छुक मिशनरी और गुरु भी होता था, जिसके ज्ञान को सम्मान दिया जाता था और जिसकी औघड़ समझ को पूज्य माना जाता था और जिसकी दवाई को अक्सर बिना चखे ही गटर में फेंक दिया जाता था। इसीलिए आइकी के सींग के आकार वाले चश्मे वाली नाक और उसकी ज्ञान से झुकी आकृति ब्लू लाइट के आसपास के इलाके में सबकी जानी पहचानी थी। उसकी सलाह और उसकी बातों को लोग बहुत पसंद करते थे। आइकी ने वहाँ से दो चौराहे दूर मिसेज रिडल के यहाँ एक कमरा किराए पर ले रखा था और वहीं पर वो नाश्ता करता था। मिसेज रिडल की रोजी नाम की एक बेटी थी, जो अपने नाम के अनुरूप ही गुलाबी गुलाबी थी। घुमा फिरा कर कहना बेकार है, आप समझ ही गए होंगे। आइकी इसी रोजी के गुलाबी रूप का दीवाना था। वो उसके सारे विचारों में जैसे टिंचर घोल देती थी। उसके दिल के दर्द के लिए वो सबसे अच्छा पेन किलर थी। पूरी डिस्पेंसरी में उसके जैसा कुछ भी नहीं था। लेकिन परेशानी की बात यह थी कि आइकी जरा दब्बू किस्म का था। अपने काउंटर के पीछे तो वो एक महान जीव होता था, लेकिन काउंटर से बाहर आने के बाद वो एक कमज़ोर घुटनों वाला, धुंधली नज़र वाला, मोटर गाड़ियों के ड्राइवरों से गालियाँ खाने वाला आवारा किस्म का लड़का हो जाता था, जिसके ढीले ढाले कपड़ों पर केमिकल्स के दाग पड़े होते थे और जिसके अंदर से दवाइयों की गंध आती रहती थी। आइकी के कबाब में हड्डी था चंक मैकगोवन। वो भी रोजी की मुस्कानों की गेंद को लपकने की फिराक में था, लेकिन वो आइकी की तरह आउटफील्डर नहीं था। वो उसकी मुस्कानों को बल्ले से निकलते ही पकड़ लेता था।
इसके साथ ही वो आइकी का दोस्त और ग्राहक भी था। अक्सर वो बावेरी में एक खुशनुमा शाम बिताने के बाद कटी उंगली पर प्लास्टर लगवाने या छिले पर आयोडीन लगवाने के लिए ब्लू लाइट केमिस्ट पर आया करता था। एक दोपहर को मैकगोवन अपने उसी खामोश, बेपरवाह अंदाज में आया और अपना खूबसूरत चिकना चेहरा लिए सज्जनों की तरह एक स्टूल पर बैठ गया। जब उसका दोस्त आइकी अपनी ओखली लाकर उसके सामने बैठ गया और पाउडर तैयार करने लगा तो उसने कहा, आइकी, कान खोलकर मेरी बात सुनो। अगर तुम्हारे पास मेरी जरूरत की दवा है तो मुझे वो अभी की अभी चाहिए। आइकी ने मैकगोवन के चेहरे को गौर से देखा कि परेशानी के कोई लक्षण दिखाई दें, लेकिन उसे ऐसा कुछ नहीं दिखाई दिया। उसने आदेश दिया, अपना कोट उतारो। मैं तो पहले ही समझ गया था कि उन डेगो मवालियों ने तुम्हारी पसलियों में छुरा घोंप दिया होगा। मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि इन स्पेन, पुर्तगाल और इटली वालों से दूर रहा करो जरा। किसी दिन वो तुम्हें मार डालेंगे। मैकगोवन मुस्कुरा दिया, अरे वैसा कुछ नहीं है जैसा तुम सोच रहे हो, लेकिन हाँ, परेशानी तुमने सही पकड़ी है। ये वाकई मेरे कोट के नीचे ही है, मेरी पसलियों के बीच में। मेरा बेचारा दिल। मेरी बात ध्यान से सुनो आइकी, रोजी और मैं आज रात भागकर शादी करने वाले हैं। आइकी के मूसल की अगली चोट सीधे उसके दूसरे हाथ की उंगली पर जाकर पड़ी, जिससे उसने ओखली को पकड़ा हुआ था। उंगली बुरी तरह से कुचली गई, लेकिन उसे कुछ भी महसूस नहीं हुआ। इसी बीच मैकगोवन की मुस्कान फीकी पड़ गई और वो थोड़ा परेशान और उदास दिखने लगा। उसने आगे कहा, मेरा मतलब है, अगर वो टाइम आने तक अपनी बात पर टिकी रही तो। हम दो हफ्ते से भागने का प्रोग्राम बना रहे हैं। एक बार वो कहती है कि चलूंगी, लेकिन दो घंटे बाद मना कर देती है। फिर अगले दिन सुबह कहती है कि आज चलूंगी, फिर शाम को फिर मना कर देती है। इस बार आज की रात का प्रोग्राम बना है और इस बार वो दो दिन से अपनी बात पर कायम है। लेकिन भागने का समय आने में अभी भी पांच घंटे बाकी हैं और मुझे डर है कि कहीं वो मौके पर मेरा साथ ना छोड़ दे। लेकिन तुम तो कह रहे थे कि तुम्हें दवा चाहिए, आइकी ने निराश स्वर में कहा। मैकगोवन काफी बेचैन और परेशान दिख रहा था। उसने कहा, दरअसल बात यह है कि मैं आज रात कोई भी गलती होने नहीं देना चाहता, किसी भी कीमत पर। मैंने हार्लेम में एक छोटा सा फ्लैट बिल्कुल तैयार करके रखा है। वहां टेबल पर गुलदाउदी के फूलों का गुलदस्ता तैयार रखा है और उसके पास एक केतली खौलने के लिए तैयार रखी है। मैंने एक पादरी को भी बोल दिया है जो साढ़े नौ बजे हमारे लिए अपने घर पर तैयार रहेगा। आज ये काम होना ही है और अगर रोजी फिर से अपना मन बदल नहीं देती तो आज हमारी शादी को कोई नहीं रोक सकता।
आइकी ने तुरंत कहा, लेकिन मेरी समझ में अभी भी नहीं आया कि तुम दवा की बात क्यों कर रहे हो। मैं भला इसमें क्या कर सकता हूँ? बेचैन आशिक ने दबे स्वर में कहा, दरअसल बात यह है आइकी कि उसका वो बुढ़ा बाप रेडल मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। एक हफ़्ते से उसने रोजी को मेरे साथ दरवाजे से बाहर जाने तक नहीं दिया। अगर उन्हें किराएदार से हाथ धोने का डर नहीं होता तो वो लोग कब का मुझे धक्के मारकर भगा चुके होते। मैं हफ़्ते में बीस डॉलर कमाता हूँ। रोजी को मेरे साथ भागने पर कभी पछताना नहीं पड़ेगा। आइकी अब तक बुरी तरह उकता चुका था। माफ़ करना चंक, मुझे एक दवाई तैयार करनी है। मुझे जल्दी ही डिलीवरी देनी है। मेरे प्यारे आइकी, प्लीज़ मेरी बात सुनो। क्या कोई ऐसी दवा नहीं है? कोई ऐसा पाउडर जिसे खाकर कोई लड़की तुम्हें और ज़्यादा चाहने लगे? आइकी ने घृणा के साथ नाक बिचकाई और इससे पहले कि वो कुछ बोल पाता, मैकगोवन ने आगे कहना शुरू किया। टिम लेसी ने मुझे एक बार बताया था कि उसने शहर के ऊपरी इलाके में किसी हकीम से कोई दवा ली थी। उस दवा को उसने अपनी प्रेमिका को सोडा वाटर में मिलाकर पिला दिया था। पहली ही खुराक से वो सबसे आगे हो गया और बाकी सारे लड़के उस लड़की को एकदम घटिया नज़र आने लगे। सिर्फ़ दो हफ्तों के अंदर ही उनकी शादी हो गई थी। चंक मैकगोवन मज़बूत और सीधा साधा आदमी था। आदमियों को आइकी के मुकाबले बेहतर ढंग से समझने वाला कोई भी आदमी ये देख सकता था कि उसका बलिष्ठ शरीर तना हुआ था। दुश्मन देश में घुसने जा रहे एक अच्छे सेनापति की तरह वो नाकामी के हर संभावित रास्ते को बंद कर देना चाहता था। उसने बड़े ही आशा भरे स्वर में आगे कहा, इसीलिए मैं ये सोच रहा था, अगर मेरे पास ऐसा कोई पाउडर होता जिसे मैं आज रात को खाने के समय रोजी को दे देता तो शायद इससे उसकी हिम्मत बढ़ जाती और वो भागने की बात से पीछे नहीं हटती। अगर वो दवा दो घंटे के लिए भी काम कर जाए तो मेरा काम बन जाएगा। ये भागने वाली बेवकूफ़ी कब होने जा रही है? आइकी ने पूछा। मैकगोवन ने बड़े ही उत्साहित स्वर में जवाब दिया, नौ बजे। खाना सात बजे होगा। आठ बजे रोजी को सिर में दर्द होगा और वो सोने चली जाएगी। रिडल की बाड़ के पास पड़ोस में एक तख्ता है। जिस आदमी के घर में वो तख्ता है, मैं उस बुज़ुर्ग से बात कर चुका हूँ। वो नौ बजे मुझे अपने पिछवाड़े में जाने देगा। वहाँ से मैं रोजी की खिड़की के नीचे जाऊँगा और उसे सहारा देकर फायर एस्केप से नीचे उतार लूँगा। पादरी की वजह से हमें ये काम जल्दी जल्दी करना है। अगर रोजी ऐन मौके पर पीछे ना हट गई तो ये बहुत ही आसान होगा। क्या तुम मेरे लिए ऐसा कोई पाउडर बना सकते हो आइकी? प्लीज़ आइकी। आइकी ने धीरे से अपनी नाक मसली और बोला, देखो चंक, इस तरह के कामों में दवा वालों को काफ़ी होशियार रहना पड़ता है। अपनी जान पहचान वालों में मैं बस एक तुम ही पर भरोसा करके तुम्हें इस तरह की चीज़ दे सकता हूँ। और मैं बता देता हूँ कि मैं ये सिर्फ़ तुम्हारे लिए ही बना रहा हूँ। और तुम देखना, इसे खाने के बाद रोजी कैसे सिर्फ़ तुम्हारे ही बारे में सोचेगी।
इतना कहकर आइकी मेज के पीछे चला गया। वहां उसने दो गोलियों को पीसकर उनका पाउडर बनाया। उन दोनों ही गोलियों में मॉर्फिया की थोड़ी मात्रा थी। इसमें उसने थोड़ी दूध की चीनी मिलाई, जिससे वो थोड़ी भारी हो जाए। फिर उस मिश्रण को एक सफ़ेद कागज़ में रखकर उसने उसकी साफ पुड़िया बना दी। अगर इस पाउडर को कोई वयस्क आदमी लेता तो ये पक्का था कि वो कई घंटे गहरी नींद में सोता रहेगा, लेकिन उसे कोई खतरा नहीं हो। इस पुड़िया को उसने मैकगोवन को पकड़ा दिया और उससे कहा कि हो सके तो किसी तरल में मिलाकर देना। सड़क छाप मजनू ने दिल से उसका शुक्रिया अदा किया और चला गया। आइकी ने उसके बाद क्या किया ये बताने पर उसकी उस हरकत की बारीकी स्पष्ट हो जाती है। उसने तुरंत मिस्टर रिडल के पास एक संदेशवाहक भेजा और मैकगोवन के साथ भागने की रोजी की योजना को उसको बता दिया। मिस्टर रिडल हट्टा कट्टा आदमी था। उसका रंग ईंट जैसा था और वो बहुत जल्दी ही गुस्से में आ जाता था। उसने आइकी के संदेशवाहक से बस इतना ही कहा, बड़ा एहसान किया ये बताकर। वो कमबख्त आयरिश लोफर, मेरा खुद का कमरा रोजी के कमरे के ठीक ऊपर है। मैं खाने के बाद वहीं जाकर बैठ जाऊंगा और अपनी बंदूक भरकर उसका इंतजार करूंगा। अगर वो कमीना मेरे पिछवाड़े में आया तो दूल्हे की गाड़ी की जगह एम्बुलेंस में जाएगा, देख लेना। आइकी ने आने वाले घटनाक्रम पर विचार किया और मुस्कुरा दिया। रोजी कई घंटों के लिए गहरी नींद में सो जाएगी और खून का प्यासा पिता पहले से ही तैयार होकर हथियार लेकर उसका इंतजार कर रहा होगा और इस तरह उसका जानी दुश्मन अच्छी खासी मुश्किल में पड़ने वाला है। ब्लू लाइट में अपनी ड्यूटी पर तैनात वो पूरी रात धड़कते दिल से इंतजार करता रहा कि अब हादसे की खबर आई, अब आई, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। सुबह आठ बजे दिन की ड्यूटी करने वाला आ गया और आइकी जल्दी से खड़ा होकर मिसेस रिडल के घर की तरफ चल पड़ा, ये पता करने के लिए कि रात में आखिर हुआ क्या। जैसे ही वो दुकान से बाहर निकला, चंक मैकगोवन एक गुजरती ट्रैम से कूदकर उतरा और उसने आइकी का हाथ पकड़ लिया। उसके होठों पर एक विजेता की मुस्कान थी और खुशी के मारे उसका चेहरा लाल हो रहा था। उसने परम आनंद वाली मुस्कान बिखेरते हुए कहा, बन गया काम आइकी। रोजी ठीक वक्त पर फायर एस्केप पर आ गई और हम नौ बजकर पच्चीस मिनट पर पादरी के यहां पहुंच गए। हमारी शादी हो गई और पता है वो मेरे फ्लैट में है। सुबह उसने नीला किमोनो पहने हुए मेरे लिए अंडे बनाए। हे प्रभु, मैं कितना किस्मत वाला हूं। किसी दिन हमारे घर आओ आइकी और हमारे साथ खाना खाओ। मुझे वहां पुल के पास काम मिल गया है और इस समय मैं वहीं जा रहा हूं। आइकी ने हकलाते हुए पूछा, और और वो पाउडर?
चंक ने और भी ज़्यादा मुस्कुराते हुए कहा, अरे वो पाउडर जो तुमने मुझे दिया था, उसने तो बड़ा अच्छा काम किया। देखो, ऐसा हुआ। कल रात मैं रिडल के यहाँ खाने के लिए बैठा। मैंने सामने खड़ी रोजी को देखा और मैंने अपने मन में कहा, चंक, अगर तुम्हें इस लड़की को पाना है तो उसे सीधे और सही तरीके से पाओ। ऐसी शरीफ लड़की के साथ ऐसा गलत काम मत करो। और इसलिए मैंने तुम्हारी दी हुई पुड़िया अपनी जेब में रख ली। तभी मेरी नज़र वहाँ मौजूद एक दूसरे आदमी पर पड़ी और मैंने अपने मन में कहा कि हे भगवान, ये आदमी अपने होने वाले दामाद को सही से प्यार करे। और इसीलिए मैंने मौका देखा और उस पाउडर को बुढ़ऊ रिडल की कॉफ़ी में डाल दिया, समझे? अब आइकी के लिए समझने को और कुछ बाकी नहीं था। दोस्तों, अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ फिर मिलेंगे। अलविदा।